Welcome to back my channel. आज की इस वीडियो में आपको लेकर आई हूँ circular plazo ki cutting aur stitching, वो भी बेहद ही आसान तरीके से। ये umbrella plazo देखने में जितना खूबसूरत है, पहनने में उतना ही कंफर्टेबल रहता है इसे और इसको बनाना उतना ही आसान होता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे इसको बनाने के लिए मैंने ढाई मीटर का टोटल फैब्रिक लिया है। इसे गुड मॉर्निंग फैब्रिक भी कहते हैं और यह रसमलाई फैब्रिक भी बोलते हैं। या अपने हिसाब से आप जो भी मनपसंद प्लेन फैब्रिक ले सकती हैं, कोई भी कपड़ा ले सकती हैं, बट मैंने यहाँ पे रसमलाई वाले कपड़े यूज़ किए हैं। जिसको हम डबल फोल्ड करते हुए तय कर लेंगे। कुछ इस तरह से तय कर लिए और इस तरह से हम ट्रायंगल शेप में रखेंगे। जिस तरह से हम अम्ब्रेला फ्रॉक की cutting करते हैं, सेम इसी तरीके प्लाजो के मेज़रमेंट स्क्रीन पर रख दिए हैं। इसमें ज़्यादा मेज़रमेंट की ज़रूरत नहीं होती है, बस लेंथ की और हिप की और वेस्ट की, तीन चीज़ें होती हैं ज़्यादा मेज़रमेंट होती हैं। इसके बाद अपने हिसाब से बन सकते हैं। इसके बाद क्या करेंगे, ट्रायंगल शेप में इस तरह से बारह इंच की लंबाई करते हुए हम सर्कल कर देंगे, जो अम्ब्रेला फ्रॉक की सर्कल होती है। इसके बाद हम करेंगे कमर की मार्किंग। तो जितना आपका कमर हो उसमें आप फोर इंच से डिवाइड कर दें और उसमें दो प्लस लूजिंग के लिए रख दें। जिस तरह से हमने एट इंच की मार्क कर दिए हैं थर्टी टू के अकॉर्डिंग और दो इंच लूज के लिए छोड़ दिए हैं। आपको क्लियर दिखाते हैं। तो इस तरह से हमने छोड़े हैं और नीचे के साइड किस तरह से हम सर्कल में
बारह इंच का आसन की गुलाई रखेंगे और ऊपर हमारा दो इंच बेल्ट में मिल जाएगा तो टोटल चौदह।
तो चौदह इंच इस तरह से आसन बन जाएगा। इस तरह से दो इंच की तिरछी आसन बना लें और इस तरह से तिरछे में मिलाएं। आसन का निशान को मिलाते हुए इस तरह से राउंड शेप दे देंगे दो इंच की गुलाई करते हुए। और इसके बाद कर लेंगे लंबाई की मार्किंग। तो जो टोटल लंबाई है थर्टी सिक्स इंच है रेडी। तो यहाँ पे हम थर्टी फोर इंच की करेंगे cutting, क्योंकि ऊपर दो इंच भी इलास्टिक में मिलेगा। तो इस तरह से हम सीधे में इस तरह से लंबाई ना मेजरमेंट करें, क्योंकि साइड में कपड़े की ज्वाइंट करनी पड़ती है। तो इस तरह से सर्कल में जो और ये पट्टी है तिरछे वाली, इस तरह से सर्कल में हम लेंथ की मार्किंग कर लेंगे कुछ इस तरह से। तो कुछ इस तरह से हम लेंथ की मार्किंग कर लेते हैं। डॉट डॉट करके इस तरह से मिला लेंगे। उतना पार्ट जो बचेगा वो हम ज्वाइंट करेंगे अलग से कपड़ा। तो इस तरह से हमने लंबाई की मार्किंग कर ली थर्टी फोर इंच की जितनी, और इस तरह से cutting कर लेंगे। और इस तरह से ऊपर की साइड भी कमर की cutting कर लेते हैं। दो इंच हम लूजिंग के लिए एक्स्ट्रा रखे हैं। तो इस तरह से cutting करने के बाद यहाँ पे दिखा सकते हैं साइड में जोड़ किस तरह से हम लगाएं। तो जो साइड का कपड़ा बचा है उसी को इस तरह से सीधे में रखेंगे। इस तरह से जो सीधा वाला पार्ट है उसी को रखेंगे। इस तरह से हमें रख लेंगे। हाफ इंच ऊपर की साइड छोड़ते हुए हम रखेंगे, ताकि जो ज्वाइंट वाला पार्ट हो वो हमें एक्स्ट्रा जोड़ने पे छोटा ना पड़े। तो इस तरह ऊपर चढ़ा के रखें और इस तरह से बराबर कर लें कपड़े को। थोड़ा सा इस तरह से एक्स्ट्रा निकलेगा, इसको बराबर कर लेंगे। और बराबर करने के बाद इसकी हम कर लेंगे cutting.
तो जिस तरह से राउंड में कटिंग हुई है उसी तरह से राउंड में कट कर लेंगे। ये ज्वाइंट अगर आपकी जो कपड़े की चौड़ाई हो, अगर ज़्यादा हो, अर्ज जिसे बोलते हैं, जिसे विड्थ बोलते हैं, अगर वो आपकी ज़्यादा हो तो इस तरह से ज्वाइंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, अच्छे से बन जाती है। बट कपड़े की अर्ज जो होती है फोर्टी होती है, फोर्टी टू होती है, इसी में ज्वाइंट करना पड़ जाता है। अगर कपड़े की जो अर्ज होती है उसे चौड़ी हो, फोर्टी फाइव हो, फोर्टी सिक्स हो, फोर्टी एट हो, तो उसमें ज्वाइंट करने की ज़रूरत नहीं होती है, अच्छे से बन जाती है। लेंथ भी अच्छे से निकल जाता है। मिनिमम लेंथ जो होती है थर्टी सिक्स या थर्टी फोर के अकॉर्डिंग ही होती है। और इसके बाद करेंगे हम बेल्ट की मार्किंग। तो बेल्ट को जो चौथाई पार्ट है वो टेन एट इंच है, उसमें दो प्लस मार्जिन ऐड करके तो टेन इंच आया, तो इसे फोर्टी इंच का ये बेल्ट तैयार होगा। इस तरह से फोर इंच जहाँ पे आएगा वहाँ पे इस तरह से मार्क कर दें और इसके बाद फोर इंच की जितनी चौड़ाई में बेल्ट रखेंगे, आधा इंच और एक्स्ट्रा रखते हुए इस तरह से मार्क कर देंगे ताकि जो ज्वाइंट करने पे कपड़े बराबर आएँ। यहाँ पे इसकी ज्वाइंट जो है पूरी नहीं हुई लंबाई, क्योंकि इसमें कम पड़ रहा है कपड़ा। इस तरह से थोड़ा सा और एक्स्ट्रा पार्ट साइड से निकाल लेंगे और इसको कट करके ले लेंगे। इस तरह से सीधे में जो बेल्ट है, तो बेल्ट की जो चौड़ाई है वो फोर इंच है, stitching करने के बाद है टू इंच निकल के आएगी। तो इस तरह से हमने कट कर लिए। तो दोनों ज्वाइंट को मिलाने के बाद तो टोटल चालीस इंच रेडी होना चाहिए। तो इस तरह से बराबर करके देख लेंगे और इसे कट करके सेट कर लेंगे। ज़्यादा पार्ट होगा तो इसे कट करके हमने सेट कर लिए, वो तो stitching करने के बाद भी निकल जाता है। अब आते हैं stitching के लिए। तो यहाँ पे stitching के लिए हम इस तरह से पहले कट वाला पार्ट जो है वो सर्कल, तो इसके बाद जो प्लाजो का सर्कल वाला पॉइंट है उसको ले लेंगे और यहाँ पे जो ज्वाइंट हम कट किए थे उसको ज्वाइंट करेंगे। इस तरह से ज्वाइंट को सीधी साइड में इस तरह से देख लेंगे और इसको बराबर रखते हुए कपड़े को मिला के इस तरह से स्टिच कर देंगे। ये हमने जो कपड़े के किनारे की मार्जिन है वो हम इस तरह से कट नहीं किए हैं, इससे थोड़ी मजबूती आती है इसलिए हमने इसे कट नहीं किए। और इस तरह से हम दूसरे पार्ट में भी अटैच कर लेंगे। अब पर बारी है आसन की, तो दोनों आसन को इस तरह से मिलाते हुए एक सिलाई लगा लेंगे सीधे में ही। सीधे में इस तरह से सिलाई लगाने के बाद इसे पलट के अंदर की साइड हम गुम सिलाई लगाएंगे। इससे जो क्या होती है फिनिशिंग अच्छी आती है और आपकी जो stitching में इम्प्रूवमेंट अच्छी होती है। तो इस तरह से अपनी stitching को भी आप बेटर बना सकती हैं। इस तरह से हमने आसन की stitching कर दी है। तो यहाँ पे आसन की stitching करने के बाद ऊपर से आप दाब सिलाई दे सकती हैं, आप ऐसे ही रख सकती हैं। मैंने यहाँ पे दाब सिलाई रख दी है। दाब सिलाई देने के बाद दोनों आसन को इसी तरह से जोड़ लेंगे। आसन को जोड़ने के बाद अब बारी है बेल्ट को अटैच करने की। तो जो बेल्ट में कपड़ा कट किए थे उसको इस तरह से जोड़ लिए। एक पार्ट से हमने छोड़ दिए हैं, अब दूसरे पार्ट को इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे। ज्वाइंट करने के बाद थोड़ा से हमने गैपिंग छोड़ दिए हैं इसके इलास्टिक को अटैच करने के लिए। तो जितनी हमारी इलास्टिक है उतनी ही हमने बेल्ट को एडजस्ट किए है, उसे थोड़ा सा हाफ़ इंच लूज है। अब बारी है इलास्टिक डालने की। तो इलास्टिक के लिए जितनी आपकी कमर है उसमें आप सिक्स इंच अंदर आएँ। तो सिक्स इंच अंदर आने के बाद ट्वेंटी सिक्स आएगा, तो ट्वेंटी सिक्स का हाफ होगा थर्टीन, तो थर्टीन इंच हम इस तरह से डबल करके इलास्टिक को कट कर लेंगे। इस तरह से या थर्टी सिक्स इंच ही कट करें और इसको इस तरह से अंदर कट करके ले लें। तो हमने इस तरह से डबल कट किए और डबल कट करने के बाद इलास्टिक को बाकी बचे इलास्टिक को साइड में रखेंगे और इस तरह से हमने सेफ्टी पिन की हेल्प से इसे इंसर्ट करके पूरे राउंड में इस तरह से डाल देने हैं। तो इस तरह से कुछ हमने इलास्टिक को पूरा सेट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इलास्टिक को सेट कर ली है। अब इसके बाद बारी आती है ज्वाइंट करने की। तो दोनों पार्ट को इस तरह से बराबर रख के यहाँ पे स्टिच करें। थोड़े से stitching को पक्के करने हैं क्योंकि ये हमने ऊपर से स्टिच नहीं करेंगे इलास्टिक के ऊपर से, बस अंदर से ही स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ी सी मजबूती के साथ इसे पक्का कर लें ताकि जो इलास्टिक है फटे या खुले ना। तो इस तरह से हमने कट स्टिच कर लिए हैं, इलास्टिक को ज्वाइंट हो गई। और इस तरह से हमें कपड़े को खिसकाते हुए इसे एडजस्ट कर लेने हैं थोड़े से। और जो ज्वाइंट पार्ट खुला हुआ था इलास्टिक डालने के लिए उसको हम इस तरह से स्टिच कर लेंगे, स्टिच करके ज्वाइंट कर लेंगे। तो इस तरह से इलास्टिक डालना बहुत ही आसान है। अब बहुत ही ईजी तरीके से इलास्टिक को डाल सकती हैं। यहाँ पे हमने इलास्टिक डाल के ऐसे एडजस्ट कर लिए हल्के हाथों से खींच खींच के। तो कुछ इस तरह से इलास्टिक पड़ गया। आप ऊपर से सिलाई चला सकती हैं या ऐसे ही छोड़ सकती हैं। अब बात बात आती है बॉटम की सिलाई के लिए। तो नीचे के किनारा जो है उसको किनारे को इस तरह से सिल के ले लेंगे। अब आसन की सिलाई करेंगे तो सीधे में रख के इस तरह से हम आसन की सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे सीधे में एक सिलाई लगाएंगे जिससे जो अंदर की फाइनल सिलाई होती है वो पैर वाली, उसको हम इस तरह से सीधे में एक सिलाई लगाएंगे ताकि इसके बाद जो अंदर से हम पलट के सिलाई लगाएं तो वो गुम सिलाई हो जाए। इस तरह से आसन को आसन मिलाते हुए हम सिलाई लगा लेंगे पूरे नीचे तक। अगर हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए इसी तरह से अच्छे अच्छे और स्टाइलिश ट्रिक लाते रहेंगे और आप हमें मोटिवेट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो जिस देख सकते हैं किस तरह से हमने ऊपर के अंदर की साइड गुम सिलाई करके कट कर दिए हैं और दो सिलाई हम अंदर की साइड से लगा लिए हैं। अब आपको पलट के दिखा सकते हैं कितनी फिनिशिंग आई है अंदर की साइड में भी और बाहर की भी साइड में भी। यहाँ पे देख सकते हैं हमने इलास्टिक को एडजस्ट कर लिए और अपना प्लाजो रेडी हो गया। तो कितना आसान है प्लाजो बनाना, बहुत ही आसान है प्लाजो बनाने के लिए। सर्कल प्लाजो भी बहुत ही आसान है। तो देख सकते हैं थर्टी सिक्स इंच, तो टोटल थर्टी सिक्स इंच की रेडी चाहिए, थर्टी सेवन इंच का रेडी हो गया। तो ये सर्कल प्लाजो बन के हो गया रेडी। उम्मीद है कि आपको भी प्लाजो डिज़ाइन पसंद आए हैं। हमारे बताने का आइडिया, हमारी stitching का आइडिया आपको समझ में आया। तो मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नए टिप्स और ट्रिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching video.